आप सभी का इंजीनियरिंग ड्राइंग की वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में आपको आइसोमेट्रिक व्यू में बेलन बनाकर दिखाया जाएगा। सबसे पहले एक पेज को लेकर उसमें जो है पेज के साइड से दो डॉट लगाकर बेस लाइन तैयार की जाएगी। इन दोनों बिंदु को स्केल की सहायता से आपस में मिला लें। इस प्रकार बेस लाइन तैयार हो गई। बेस लाइन में एक डॉट लगा दें। डॉट लगा दिया है हमने। उस डॉट के ऊपर चांदे का पॉइंट सेंटर में रखें और 30 डिग्री पे दोनों ओर आइसोमेट्रिक व्यू बनाने के लिए निशान लगाएँ। 30 डिग्री इधर और 30 डिग्री इधर। फिर स्केल की सहायता से बेस लाइन में लगे डॉट और 30 डिग्री पे जो डॉट लगाया उन दोनों को डॉट को आप मिला लेंगे। ये हमने एक डॉट मिला लिया, ये दूसरा डॉट भी हम मिला लेंगे। हम जो है 40 इंटू चालीस स्क्वायर में जो है elipse बनाएंगे। तो ये जो लाइनें हैं हम इनको 40 40 एम एम लंबी करेंगे। 40 एम एम इस साइड, ये 40 एम एम पे हमने डॉट लगा लिया। इसके बाद 40 एम एम दूसरी साइड, यहाँ पर भी 40 एम एम पे डॉट लगा लेंगे। अब हम जो है सेट स्क्वायर तथा स्केल का प्रयोग करते हुए जो हमने लाइनें खींची हैं, दोनों लाइनों की खींच लाइनों के लिए समांतर लाइन खींचेंगे इस प्रकार से। इस वाली लाइन के समांतर लाइन अब हम आगे जो हमने 40 का डॉट लगाया था वहाँ तक खींचेंगे इस प्रकार से। ये, ये फिर इसी प्रकार से ये जो नेक्स्ट लाइन है इसके समांतर अब हम जो है सब लाइन खींचेंगे और लाइन वहीं तक खींचेंगे जहाँ तक हमारा 40 एम एम का जो डॉट है वो लगा हुआ है, ये यहाँ तक। इस प्रकार से हमारा एक नीचे का जो है आइसोमेट्रिक जो बॉक्स है वो तैयार हो गया। इस बॉक्स में जो है हम इसकी चारों जो साइडें हैं उनकी ओर से जो एक्स्ट्रा जो लाइन थी उनको मिटा देंगे रबड़ के माध्यम से। फिर प्रकार में 40 एम एम का आधा 20 एम एम की माप भर के, ये हमने स्केल में 20 एम एम की माप भर ली है और इसके द्वारा जो हम चारों लाइनों को आधा आधा चाप लगाएँगे, आधा इधर, फिर इस वाली लाइन पे भी आधा चाप लगाएँगे, फिर इधर वाली लाइन पे आधा चाप लगाएँगे, फिर इधर वाली लाइन पे भी आधा चाप लगाएँगे। ये हमारी चारों लाइनें आधे आधे हमने बांट दी हैं। अब इन जो हमने चाप लगाए हैं, जो ये ऊपर जो चाप लगे इनको नीचे वाली बिंदु से मिलाएँगे, ये ऐसे करके इनको हमें मिलाना है, ए ये, और इसी प्रकार से हम इनको भी मिलाएँगे, ए ये। इसी प्रकार से जो नीचे से लगा था उनको भी हम मिलाएँगे लाइनों को, ये, और इसी प्रकार से ये चाप। और अब हमको ये चाप बनाने से जो है चार पॉइंट मिल गए हैं। अब हम इस वाले बिंदु पे रख के और प्रकार की दूरी जो है ये यहाँ से भर के इसको चाप मारेंगे। ये चाप हमने मार दिया इस साइड। ऐसे ही दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही मारेंगे, इसमें यहाँ पे बिंदु पे रख के और इधर से लेके चाप को उस वाली लाइन तक ये ऐसे मार देंगे। ये हमने चाप लगा दिया। अब नीचे बेस पॉइंट के बिंदु पे रखेंगे हम प्रकार को, और जहाँ तक हमारा चाप लगा था वहाँ से और इधर तक हम चाप लगाएँगे। ऐसे फिर ऊपर से भी हम ऐसे ही चाप लगाएँगे और आप देखोगे कि हमारा जो है आइसोमेट्रिक में elipse बनकर तैयार हो गया। ये elipse हमारा जो है बन गया। अब हम elipse, इसी elipse के ऊपर हम 60 एम एम की हाइट पर सिलेंडर बनाएँगे। सिलेंडर जिसकी जो हाइट है वो 60 एम एम होगी। तो हम जो है नीचे से जो है 60 एम एम का जो है हम निशान ले लेंगे। ये हम 60 एम एम पे निशान ले रहे हैं। ये यहाँ से गिनते हुए दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ।
साठ एम एम, क्योंकि हमने जो सिलेंडर की हाइट जो है साठ रखनी है, तो हम जो है पहले हमने नीचे elipse बनाया, अब हम साठ एम एम ऊपर जो है elipse बनाएंगे और फिर दोनों elipse को मिला देंगे तो आपका सिलेंडर बन जाएगा। देखिए हम ऊपर कैसे बनाते हैं। ये हमने साठ एम एम पे निशान ले लिया। अब इस निशान के जो है बेस लाइन को सेंटर मानते, बेस लाइन को आधार मानते हुए जो है हम यहाँ से जो है बेस लाइन को आधार मानते हुए हम साठ एम एम पे एक डॉट इधर लगाएंगे और एक डॉट इस साइड लगाएंगे, ताकि जो ऊपर की जो लाइन बने वो भी आपकी बेस लाइन के बिल्कुल समांतर बने और जब आप उसमें elipse बनाओ तो वो भी बिल्कुल नीचे वाले elipse के समान ही बने। फिर दोनों बिंदु को हम जो है मिला लेंगे। ये जो लाइन हमने खींची है ये इसलिए खींची ताकि जो आपका ऊपर का elipse बने वो भी नीचे वाले elipse के समांतर ही बने। फिर हम नीचे वाले elipse की जो है बिल्कुल सेंटर में एक डॉट लगा के लाइन खींच लेंगे। फिर हम यहाँ पर डी का प्रयोग करते हुए जिस प्रकार से हमने नीचे elipse बनाया था ठीक बिल्कुल वैसा ही elipse हम जो है 40 बाई 40 के जो बॉक्स है उसमें elipse बनाएंगे। ये हमने 30-30 डिग्री के दोनों ओर निशान लगा लिए। इन निशानों को जो है हम स्केल की सहायता से आ, बेस लाइन के जो पॉइंट है उससे मिला लेंगे। ये हम मिला लेते हैं। और ये जो हमने 30 डिग्री जो निशान लगाई ये इनकी लाइनें भी 40 ही एम एम की होंगी, जिस प्रकार से नीचे वाले elipse की जो लाइनें थी वो भी 40 एम एम लंबी हमने उनकी लंबाई रखी थी। ये हमने खींच लिए। अब इन लाइनों को भी हम 40 एम एम का ही लंबा बनाएंगे। ये 40 एम एम हम स्केल से नाप के डॉट लगा देंगे। ये, ये 40 एम एम का डॉट हमने इस साइड लगा लिया, ये लग गया। और 40 एम एम का डॉट हम जो है इस साइड भी लगा लेंगे इसके समांतर, ठीक है। अब हम जो है दूसरी वाली लाइन के समांतर जो है हम इधर लाइन खींचेंगे। ये समांतर लाइन खींचने का तरीका यही है कि स्केल और सेट स्क्वायर के एक पेयर से या दोनों सेट स्क्वायर को आप यूज़ करके समांतर लाइन खींच सकते हैं। जब तक आपकी लाइनें बिल्कुल समांतर नहीं खींचेंगी एक दूसरे के तो आप जो है इंजीनियरिंग ड्राइंग में सही से काम नहीं कर पाएंगे, कोई भी चित्र सही से नहीं बना पाएंगे। ये हमने जो नीचे वाली ड्राइंग थी उसके समांतर लाइन खींच दी। अब इस वाली लाइन को भी हम 40 एम एम डॉट लगा लेंगे।
ये लगा लिया हमने। फिर अब हम इस वाली लाइन के समांतर, दूसरी वाली जो लाइन है उसके समांतर जो है ये लाइन हम खींच लेंगे। ये, ये हमारी लाइन चालीस एम एम लंबी खींचेंगे, क्योंकि ज़्यादा नहीं खींचेंगे हम, चालीस एम एम लंबी करेंगे उसको भी। ये हमने चालीस एम एम डॉट लगा लिया। इस प्रकार से आपका चालीस बाई चालीस का एक और स्क्वायर इसमें ऊपर बन गया, जिस, जिसके अंदर हम फिर नीचे की तरह elipse बनाएंगे। वही प्रकार में हम बीस एम एम की डिस्टेंस भरेंगे। ये बीस एम एम जो है हमने डिस्टेंस भर ली और इससे फिर जो है सारी लाइनों को आधा आधा चाप लगाएंगे। ये लगा दिया एक चाप, ये दूसरी लाइन में भी चाप लगा दिया हमने, ये फिर इस वाली लाइन में भी चाप लगा दिया और फिर इस वाली लाइन में भी हमने चाप ये लगा दिया। जिस प्रकार हमने नीचे elipse बनाया था ठीक हम बिल्कुल वैसा ही elipse उसके ऊपर भी बना रहे हैं। ये फिर हम सेम नीचे की तरह हम जो हमने चाप लगाए थे उनको इस ऊपर वाली लाइनों के चाप को नीचे वाली लाइन के बिंदु से सेंटर से मिला लेंगे। ये हमने मिला लिया। इस प्रकार नीचे वाली लाइनों के बिंदु को ऊपर वाली लाइन के सेंटर से मिला लेंगे। ये हमने मिला लिया, ये, ये भी मिला दिया। देखो ये अब फिर जैसे नीचे हमने चारों बिंदु के माध्यम से जो है पूरा elipse तैयार किया था, फिर बिल्कुल वैसे ही पेंसिल रख के और ये हम जो है चाप, ये हम चाप लगा देते हैं। ये, ये चाप लगाया। ऐसे ही हम दूसरा चाप लगाएंगे। ये, ये हमने चाप लगा दिया दूसरा। ऐसे फिर हम ऊपर वाले पॉइंट पर रख के फिर चाप लगाएंगे। ये हमने चाप लगा दिया। ऐसे फिर जो है नीचे वाले पे रख के हम ऊपर वाले के लिए चाप लगाएंगे। तो देखो आप दो elipse बन गए, एक नीचे और एक ऊपर। आइसोमेट्रिक बॉक्स हमने चालीस बाई चालीस का नीचे बनाया था, ठीक साठ एम एम ऊपर भी हमने जो है एक चालीस बाई चालीस का आइसोमेट्रिक बॉक्स बनाया और उसमें फिर elipse बना दिया। अब जब दोनों elipse बन गए तो हम उनकी साइडों को क्या आपस में मैच कर दे रहे हैं, मिला दे रहे हैं। और आप देखोगे कि जब हम उसका पूरा कंप्लीट करेंगे तो एक सिलेंडर जो है वो आपकी ड्राइंग में बन गया। बाद में हम एक्स्ट्रा जो लाइनें हैं उनको क्या कर लेते हैं, मिटा लेते हैं। और एक्स्ट्रा लाइनें मिटाने पर आपकी कुछ elipse की लाइनें भी मिट जाएंगी, तो आप उनको जो पॉइंट बचे रहते हैं उनसे फिर दोबारा से आप क्या कर सकते हो, उनको दोबारा ड्रॉ पेंसिल के माध्यम से फिर दोबारा ड्रॉ कर सकते हो प्रकार की सहायता से, इसको डार्क कर सकते हैं। ये आप देख रहे हैं कि एक सिलेंडर कंप्लीट अपना हो गया। अभी हम इसको फिर फिनिश करेंगे, तब आपको देखने में थोड़ा और अच्छा लगेगा।
तो इस प्रकार जो है अपना elipse हमने फिर कंप्लीट कर लिया। अब हम इसको जो है हाइट इसकी बता देते हैं, साठ एम एम इसकी हाइट है लगभग। इंजीनियरिंग ड्राइंग में डायमेंशन देने का भी अपना अलग ही तरीका है। ये हम तिरछे में आप देखोगे कि जब, क्योंकि elipse जो आइसोमेट्रिक व्यू बनता है हमेशा टेपर में बनता है, तो इसकी जो ड्राइंग है, ड्राइंग के लिए जो हम एक्सटेंशन लाइन देते हैं वो भी टेपर में ही देते हैं। बहुत से लोग सोचेंगे कि सीधा क्यों नहीं दिया, क्योंकि आइसोमेट्रिक elipse सिलेंडर हमेशा आइसोमेट्रिक व्यू में ही दिखाई देगा, तो जो है इसलिए इसकी जो एक्सटेंशन लाइन गई है वो भी टेपर में ही गई है। और ध्यान रखें कि जो एक्सटेंशन लाइन है वो मेन ऑब्जेक्ट से चार से पाँच एम एम से ज़्यादा दूर नहीं होनी चाहिए, और डायमेंशन लाइन भी आपकी बिल्कुल ऑब्जेक्ट की बाउंड्री लाइन के बिल्कुल पैरेलल होनी चाहिए। ये नहीं कि आप तिरछी कर दो, उससे आपका जो ऑब्जेक्ट देखने में अच्छा नहीं लगेगा। और आप जो ये डायमेंशन एरो बना रहे हैं इसको भी विशेष महत्व है ड्राइंग में। ये बिल्कुल स्पष्ट बनाएं आप, ताकि देखने में आपका ऑब्जेक्ट अच्छा लगे, जो भी आप डायग्राम बना रहे हो बहुत ही अच्छा लगे और आपके ड्राइंग में मार्क्स ना कटे, पूरे आपको मार्क्स मिले। ड्राइंग में हमेशा साफ सफाई का विशेष महत्व है। जब भी आप चित्र बनाएं तो उसको ज़्यादा काला ना करें, पहले हल्की पेंसिल से चित्र बनाएं, बाद में जब उसको फाइनल करें तब आप उस पर थोड़ा डार्क पेंसिल चला लें। तो इस प्रकार से जो है आपका ये एक सिलेंडर बनकर तैयार हो गया। तो ड्राइंग में कई बार पेपर में जो है आ जाता है कि एक सिलेंडर बनाइए, इतने चालीस बाई चालीस का जो आइसोमेट्रिक बॉक्स है उसमें एक सिलेंडर बनाइए, या चालीस बाई चालीस के बॉक्स में एक एक elipse बनाइए। तो आप जो है अगर आपके पास एग्ज़ाम में ये बनाने के लिए आता है तो आप दोनों क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर सकते हैं अगर आप इस माध्यम से ड्राइंग बनाना सीख जाओगे तो। इसका नाम लिख लेंगे सिलेंडर का। जब भी नाम लिखेंगे तो आप कोशिश करें कि आप कैपिटल लेटर में नाम लिखें, और कैपिटल लेटर में जब आप नाम लिखते हैं तो बिल्कुल सीधे होने चाहिए, अगर वो तिरछे होंगे तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। कोशिश करें कि ऑब्जेक्ट के पैरेलल बिल्कुल आपके नाम भी लिखे हों। तो इस प्रकार से आपका जो है ये सिलेंडर जो है elipse के माध्यम से हमने बनाया, ड्राइंग में ये कंप्लीट हो गया। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद आपका।